जोहार एवरीवन, आज हम Santali समाज के पेय पदार्थ यानी कि Handi, जिसे कि Handia भी कहा जाता है, जो कि चावल से बनता है, उसे कैसे बनाया जाता है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम मिट्टी का बर्तन यानी कि घड़ा लेंगे जिसमें हमें चावल को पकाना है। उसके अलावा एक छोटा बर्तन लेंगे जिससे कि हमें पानी के क्वांटिटी को नापना है। उसके बगल में है चावल, इसमें मैंने देसी या तो ब्राउन कलर के चावल को लिया है, इसी से Handi ज़्यादा अच्छा बनता है। ये आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे 3 किलो चावल लिए हैं। चावल के बगल में है लेफ्ट साइड वाइट कलर के छोटे बॉल्स, जिसे कि रनु कहा जाता है। रनु एक हर्बल जड़ मिश्रण है, यानी कि इसे कई जड़ी बूटियों के साथ चावल के पाउडर के साथ मिक्स करके बनाया जाता है। और पके चावल को फैलाने के लिए हम इस तरह का कोई भी सामान ले सकते हैं, लोग कपड़े या प्लास्टिक भी लेते हैं, लेकिन हम बांस से बने हुए इस तरह की चीज़ों का ही इस्तेमाल करते हैं। इसे बनाने के लिए हमें क्या-क्या चीज़ों की आवश्यकता है वो तो हमने देख लिया। चलिए अब इसे बनाना शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं मिट्टी के बर्तन पर मैंने 3 छोटे बर्तन पानी लिए हैं। यहाँ पे आपका जितना किलो चावल है उतना ही आपको पानी लेना पड़ेगा। यहाँ मैंने पानी को ले लिया है। फिर अब हम इसे थोड़ी देर गर्म करेंगे। हम लोग यहाँ लकड़ी के ही चूल्हे का प्रयोग करते हैं, आप गैस पर भी बना सकते हैं। जब पानी थोड़ा-थोड़ा गर्म होने लगे तब हम अपने चावल को लेके आएंगे। चावल आप डायरेक्ट भी डाल सकते हैं, लेकिन हमारे तरफ एक रिवाज है कि पहले एक मुट्ठी चावल इस पानी में डालना है। जब यह डालना हो जाए उसके बाद सारे चावलों को डालना है। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ एक मुट्ठी चावल डाल दिया है। उसके बाद सारे चावल को इस बर्तन में डाल दिया। सारे चावलों को डालने के बाद इसे हमें ज़्यादा देर चलाना नहीं है, बस थोड़ा सा मिक्स कर देना है थोड़े देर के लिए। उसके बाद हम इसे ढक्कन से ढक देंगे। आपने जितने चावल लिए होंगे उसे पकने में उतना ही टाइम लगेगा। मैंने जितने चावल लिए थे वह लगभग आधे घंटे में बनकर रेडी हो गया है। अब हम ढक्कन को हटाएंगे और देखेंगे चावल पका है या नहीं। वह पता कैसे चलेगा, आप एक सब्जी निकालने वाली करछी ले सकते हैं और इस तरह से जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ, हम करछू को स्ट्रेट इसके सरफेस यानी कि नीचे स्तर पर सटाएंगे और देखेंगे कोई पानी गिर रहा है या नहीं। अगर पानी सूख चुका है तब हम इसे उतार देंगे। चावल पूरी तरह से बन चुका था तो आप देख सकते हैं हम इसे घर के एक रूम पर ले आए हैं। अब इसके ढक्कन को हम थोड़ी देर हटा देंगे ताकि भाप निकल जाए। अब हम रनु यानी कि वाइट बॉल्स को लेंगे। अगर ठंडी का सीज़न है तो आप ढक्कन के ऊपर इसे कुछ देर के लिए इस तरह से छोड़ कर रख सकते हैं। अगर यह गर्मी का सीज़न है तो आप नहीं भी रखिएगा तो चलेगा। आपको एक बात ध्यान देनी है कि 1 किलो चावल के लिए हम लोग यहाँ 3 से 4 रानू के बॉल्स यूज़ करते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग 3 किलो चावल के लिए हो गए लगभग 12 बॉल्स। तो आप 1-2 एक्स्ट्रा बॉल्स भी यूज़ कर सकते हैं। मैं आज टोटल 14 बॉल्स यूज़ करूँगी। सारे सामानों को इकट्ठा कर लिया है। अब हम पके हुए चावल को इस बड़े बर्तन पर निकालेंगे।
थोड़ी देर ठंडा करने के लिए। सारे चावल लगभग निकल चुके हैं। अगर मिट्टी के बर्तन पर ध्यान दिया जाए तो आप देखेंगे कि कुछ चावल इसके सरफेस पर सटे हुए हैं। ये कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जब हम चावल पकाते हैं और उसके सारे पानी को ख़त्म करते हैं उस समय कुछ चावल इसके सरफेस पर चिपक जाते हैं। ये चावल अब हम थोड़ी देर ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम रनु को लेंगे और इस तरह से इसका पाउडर बनाएंगे, जैसा आपको वीडियो में दिख रहा है। यहाँ मैंने 13 बॉल्स लिए हैं और इसका पाउडर बना लिया है। अब हम उस चावल को लेंगे और उसके ऊपर इस रनु के पाउडर को थोड़ा-थोड़ा छिड़केंगे ताकि यह इसमें पूरी तरह से मिक्स हो जाए। आप वीडियो में देख सकते हैं मैं इसके ऊपर से रनु के पाउडर को छिड़क रही हूँ। फिर इसे मिक्स करूँगी। फिर मिक्स करने के बाद फिर से इसके ऊपर पाउडर छिड़कूंगी ताकि यह पाउडर इस चावल में पूरी तरह से मिक्स हो जाए। थोड़ा सा पाउडर हम बचा देंगे और उस मिट्टी के बर्तन के सरफेस पर छिड़केंगे, जैसा वीडियो में दिख रहा है। तो ये आप देख सकते हैं थोड़ा-थोड़ा करके मैं बर्तन के चारों तरफ इस पाउडर को छिड़क दे रही हूँ। जब यह पाउडर पूरी तरह से छिड़कना हो जाएगा तो वापस रनु के मिश्रण से मिक्स चावल को हम लेंगे और उसे वापस इसी बर्तन पर डालेंगे। इस समय यह चावल ना तो अधिक गर्म रहता है ना अधिक ठंडा। ऐसी ही स्थिति में इस चावल को अब बर्तन पर हम धीरे-धीरे भरेंगे। जब रनु मिश्रण वाला चावल पूरी तरह से भर जाए तो उसे अपने हाथ की मदद से थोड़ा सा समतल करेंगे और इसे चारों तरफ फैलाएंगे। उसके बाद हम एक बचा हुआ रनु लेंगे और इसका भी हम पाउडर बना लेंगे। फिर इस पाउडर को ऊपर चावल की परत पर छिड़केंगे, जैसा आपको वीडियो में दिख रहा है। सारे पाउडर छिड़कने के बाद जिस पत्ते पर हमने रनु का पाउडर बनाया था उसी को उलट कर हम रख देंगे। ये साल का पत्ता है जिसे हम यूज़ कर रहे हैं। आप 2-3 पत्ते का भी यूज़ कर सकते हैं। हमारे घर पे 4-5 पत्ते यूज़ हो जाते हैं, तो उन्हीं सारे पत्तों से मैंने चावल को ढक दिया है। अब हम बर्तन में थोड़ा सा पानी लेंगे और उस पानी को इसके ऊपर हम छिड़क देंगे। चारों तरफ पानी छिड़कने के बाद इसे हम ढक्कन से बंद कर देंगे और घर के किसी अंधेरे वाली जगह पे 2 दिन के लिए बनने के लिए छोड़ देंगे। 2 दिन के बाद आप देख सकते हैं Handi कुछ इस तरह का निकलता है। इसे ही हम पूजा के लिए यूज़ करते हैं।
बाजार में जो आपने Handiya देखा होगा वह थोड़ा अलग होता है। 2 दिन के बाद जो Handiya पक जाता है उस चावल को पानी से हाथ के द्वारा मैश किया जाता है और छलनी से निकाला जाता है। वो बाज़ार में उस तरह का Handiya दिया जाता है। अगले वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे हमारे आदिवासी समाज के लोग पत्तल पीठा बनाते हैं और इसका फुल वीडियो पूरे रेसिपी के साथ आपके साथ शेयर करूंगी। तब तक के लिए जोहार।
Hande hande. हाँ हाँ। और उनके दोबारा बच्चू है।